Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Immortal सिस्टम सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जाहू को एक लेटर आता है। वो सोच रहा होता है कि ये असलियत मतलब रियल है कि फेक है, किसने ये भेजा, कोई साइन ही नहीं है यहाँ पे आसपास की किसने इसे भेजा है। तो एपिसोड नंबर फिफ्टीन की स्टार्टिंग होती है। किस लेटर से भी कुछ पता नहीं लग रहा है। तभी हमें रॉयल पैलेस का सीन दिखाया जाता है। एक इंसान बोल रहा होता है प्रिंस लियांग कि ये अच्छा है, फाइनली मुझे चांस मिला उस एम्परर को खत्म करने का, पूरी मिंग डायनेस्टी अब मेरे हाथों होगी। वो अपने पूरे सोल्जर्स को लेके वहां पे पहुंच गया होता है। सोल्जर्स बोल रहे होते हैं कि बाहर कोई भी क्यों नहीं है, हम तो सही टाइम पे आए हैं, सारे लोग चले कहाँ पे गए हैं, या फिर हम किसी गलत प्लेस पे हैं। प्रिंस लियांग बोल रहा होता है कि जल्दी किसी को यहाँ पे पकड़ के लाओ, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि किस तरीके के मेथड को तुम यूज करोगे, मेरे ट्रूप्स को जल्दी से जल्दी यहाँ पे इकट्ठा करो। तभी एक इंसान बोलता है कि तुम्हें ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है उन्हें, वो आएंगे नहीं तुम्हारे लोग। जाओ वो चला होता है अपने साथियों के साथ। लियांग बोल रहा होता है कि तुम कैसे हो सकते हैं यहाँ पे। जाओ बोल रहा होता है कि तुम्हारा प्लान लीक हो चुका है, जो भी तुम्हारे साथी थे बाकी के उन्हें हमने खत्म कर दिया है, अब सिर्फ तुम ही बचे हुए हो। लियांग भागने लगा होता है। वो बोलता है कि तुम भागना चाहते हो, क्या तुम सोच रहे हो तुम भाग सकते हो? मैं पैलेस के बाहर का सीन दिखाया जाता है। लियांग बोल रहा होता है जाहू मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ, अगर तुम मुझे जाने दोगे तो मैं लियांग डायनेस्टी से तुम्हें काफी ज्यादा लेक्चर्स दूंगा, कैसा रहेगा ये? वो बोल रहा होता है कि मैं तुम्हें क्यों मौका दूं और तुम्हारे लेक्चर से मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। लियांग बोल रहा होता है कि मैं क्राउन प्रिंस हूँ लियांग डायनेस्टी का, तुम एक वॉर स्टार्ट करना चाहते हो। वो बोल रहा होता है तो क्या हुआ अगर वॉर स्टार्ट हो जाएगी तो मुझे डर नहीं है तुम्हारा। लियांग बोल रहा होता है कि सीनियर ब्रदर अगर तुम इस टाइम पे नहीं आओगे तो कब आओगे तुम? तभी एक इंसान वहां पे आ जाता है, उसने मास्क डाला होता है। जाओ सोच रहा होता है कि ये इंसान मेरे को फैमिलियर सा क्यों लग रहा है। लियांग बोल रहा होता है हंसते हुए, जाहू अब तुम्हें डर लग रहा है, ये मेरे सीनियर ब्रदर हैं, इनकी स्ट्रेंथ नाइन्थ लेवल पे है गोल्डन कोर की, ये काफी बड़ा जीनियस है जिसे इनविंसिबल गोल्डन कोर भी बोला जाता है, इसके अगेंस्ट में तुम कुछ नहीं कर पाओगे। जाहू बोल रहा होता है कि नाइन्थ गोल्डन कोर, क्या बकवास कर रहे हो तुम? लियांग बोलता है कि सीनियर ब्रदर ये वही इंसान है जिसके बारे में मास्टर और मैंने बात की थी, अगर हम इसे और ली वेनहुआ को साथ में पकड़ लेंगे तो वो डबल कल्टीवेशन मेथड हो जाएगा। तो वो जो इंसान होता है जाओ चैन, वो अपनी स्वॉर्ड को निकालता है और लियांग की गर्दन पे रख के उसे काट देता है। वो जाओ चैन को पूछ रहा होता है कि तुम कौन? वो इंसान बोलता है कि अंकल हूँ, तुमने मुझे पहचाना नहीं। वेल जाओ चैन नहीं होता है, कुछ और होता है। जाओ वो बोल रहा होता है अच्छा तुम हो, तुम यहाँ पे क्यों आए हो? इंसान बोल रहा होता है कि बात यही है कि बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है इस इंसान के पीछे, वो खासकर जीनियस को हंट करते हैं। जाओ बोल रहा होता है कि जाओ ऐसी बात है। जाओ बोल रहा होता है कि हाँ तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा, तुम्हें ही नहीं पर तुम्हारी वाइफ को भी ध्यान देना पड़ेगा, तुम दोनों टारगेट किए जा रहे हो। मैंने ऑलरेडी इस इंसान की बॉडी को खत्म कर दिया है, कोई भी ट्रेसेस नहीं बचे हैं इसके, कोई पता नहीं लगा पाएगा, पर तुम्हें फिर भी ध्यान देना है। हमें नेक्स्ट दिन जाओ फैमिली का सीन दिखाई देता है। जाओली बोल रहा होता है जाओ चैन को कि ये लेटर जाहू ने भेजा है, ये किसी स्पेशल लिंक से लिखा हुआ है तो तुम्हें खुद ब खुद इसे पढ़ना पड़ेगा। जाहू के लेटर को जाओ चैन पढ़ रहा होता है और सोच रहा होता है कि वेल अच्छा। जाओली बोलता है कि फादर इसमें क्या लिखा हुआ है? जाओ चैन बोलता है कुछ भी नहीं, जो जाओ फैमिली के चिल्ड्रंस है उन्हें प्रैक्टिस करने दो अच्छे से और जल्दी करो, और ज़्यादा बच्चे चाहिए मुझे। फिर हमें एक साल बाद का सीन दिखाई देता है जाओ फैमिली के बैक माउंटेन का। जाओ चैन को मैसेज आता है नोटिफिकेशन कि जो तुम्हारे डिसेंडेंट्स हैं वो तीन हज़ार पहुँच चुके हैं तुम्हें रिवॉर्ड मिलता है। तुम्हें second level high grade magic weapon ये डिवाइन बो मिलती है। Xiao Chen सोच रहा होता है कि मेरे डिसेंडेंट्स ने काफ़ी हार्ड वर्क की है, फाइनली तीन हज़ार लोग हो गए हैं। वो उस बो को चेक कर रहा होता है, उसके पास ऐसी एबिलिटी होती है कि वो एनिमी की पोजीशन को लॉक कर सकता है और एक ही एरो में वो ख़त्म हो जाएगा। ये डबल पावर से फट सकता है जितनी की यूज़र की स्ट्रेंथ होगी। Xiao Chen यही सोच रहा होता है कि अब मेरे को चिंता की कोई ज़रूरत नहीं, अगर मैं किसी को मारना चाहता हूँ तो मुझे उन्हें ढूँढने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। वो जाहुओ के बारे में देख रहा होता है, जाहुओ नेसेंट साउल सेकंड लेवल पे पहुंच गया होता है। Xiao Chen बोल रहा होता है कि ये बिल्कुल सही है, जाहुओ काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से इम्प्रूव कर रहा है, जैसे वो बाहर की दुनिया में घूम रहा है। एक ही साल में ये नाइन्थ लेवल गोल्डन कोर से नेसेंट साउल स्टेज पे पहुंच गया। जाहुओ ने साथ में जिंगोंग हॉल के तीन लोगों को भी खत्म कर दिया होता है। फिर साथ में लियांग डायनेस्टी के स्पाई का भी पता लगा लिया होता है और उसे मार दिया होता है। मिंग डायनेस्टी के पास उसने अपने साथी भेजे होते हैं लड़ाई में और लियांग आर्मी को भगा दिया होता है वहां से डरा के। लियांग डायनेस्टी को हराने में उसका बहुत बड़ा हाथ होता है। उसने जिंगोंग हॉल के जीनियस को भी मारा होता है और उसे एक सीक्रेट मैप मिलता है जिंगोंग हॉल का। Xiao Chen बोल रहा होता है कि वेल इसके नाम ने जिंगोंग हॉल के काफी ज्यादा लोगों का अटेंशन पाया है, पर जितने ज्यादा लोग इसके ऊपर अटैक करने के लिए आ रहे हैं उतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग ये बनता जा रहा है। ये एक तरीके से अच्छी बात है इसके लिए। मुझे ये पता नहीं कि मोअर क्या कर रहा होगा। Xiao Chen उसकी नोटिफिकेशन को देखते हुए उसकी स्टेटस को बोल रहा होता है कि ये बच्चा तो कुछ ज्यादा ही अच्छा है। जामो फर्स्ट लेवल पे पहुंच गया होता है गोल्डन कोर स्टेज के, और वो भी लियांग डायनेस्टी में चला गया होता है। वो अपनी आइडेंटिटी को छुपा के जियांग हॉल की ब्रांच में पहुंच गया होता है। वहाँ पे कल्टीवेशन वो प्रैक्टिस कर रहा है और उसने दस एनिमीज को ख़त्म किया है। उसने जीनियस यही जुआन को भी बचाया है। एक वो ऐसा यंग मैन है जिसके पास टियान यांग बॉडी है। तुम्हारे डिसेंडेंट जाओमो ने जीनियस चूफेंग को भी बचाया जिसके पास डुअल स्पिरिचुअल रूट्स हैं और उसने काफी ज्यादा जीनियस इसकी हेल्प की होती है वहाँ पे। Xiao Chen बोल रहा होता है कि शांति से ये सीक्रेट तरीके से एक्शंस ले रहा है, एनिमीज को मार रहा है, लोगों को बचा रहा है, कितना ज्यादा अच्छी चीज है ये। उसने मेरे ऑर्डर्स को याद रखा हुआ है कि छुप के करना है काम, इतना बुरा नहीं है। तभी जाओली बोलते कि फादर वो ने मेरे को एक लेटर सेंड किया है, पर इस टाइम पे उसने एक ट्रेजर मैप भेजा हुआ है, क्या तुम देखना चाहते हो? Xiao Chen देख रहा होता है मैप की तरफ, उस पर लिखा होता है कि वो जो मैप है वो एम्परर मिंगुआन का बरियल प्लेस है। वो एक काफी ज्यादा ग्रेट मास्टर था हजार साल पहले। उस जगह पे काफी ज्यादा ट्रेजर्स हैं और हाई ग्रेड स्किल्स भी हैं, एलिक्सर्स भी हैं, मैजिक वेपन भी हैं। वो लिख रहा होता है कि मेरे पास टाइम नहीं है अभी, तो एंसेस्टर आप डिसाइड कर सकते हो कि जाओ फैमिली को भेजना है हंटिंग के लिए कि नहीं ट्रेजर को। Xiao Chen बोल रहा होता है कि एक ग्रेट मास्टर ने पीछे छोड़ा हुआ उसे, मिंग और लियांग डायनेस्टी के बीचों बीच है ये जगह। जाओली बोल रहा होता है कि एंसेस्टर काफी ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि हम ट्रेजर हंटिंग के लिए जाएं। Xiao Chen सोच रहा होता है कि ग्रेट मास्टर ने पीछे छोड़ा है, अगर मैं ट्रेजर्स को पा पाऊंगा तो definitely Zhao family high level पे पहुंच पाएगी। उसे फिर से चॉइसेस मिलती हैं कि पहली चॉइस ये है कि जाओ फैमिली को डेवलप करना है ट्रेजर हंटिंग के लिए, इसकी वजह से तुम्हें वाटर मदर रिवर का मिलेगा। दूसरी चॉइस ये है कि डेंजर से बच के रहो, तुम्हें fourth grade inferior magic weapon मिलेगा। Xiao Chen बोलता है वेल इस टाइम भी चॉइस आई, मैं डेंजर से बचूं, डेंजर है कहाँ पे। जाओ चन बोलता है कि ठीक है, जाओ फैमिली के लिए जाओ हुओ ने ये चीज़ लाई है तो हम इसे नहीं छोड़ सकते हैं। जाओली बोलता है ठीक है मैं तैयारी करता हूँ, वो वहाँ से चल पड़ता है। जाओ चन को मदर रिवर वाटर मिल जाता है। वैली वाटर करता क्या कि ये प्रेगनेंसी के चांसेस को दस परसेंट से बढ़ा देता है। जाओ चन बोल रहा होता है कि अच्छी चीज़ मिली है मुझे, इससे बर्थ रेट इंक्रीज हो जाएगा जाओ फैमिली में। फिर हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है, एक नोटिस लगाया होता है किसी ने कि एक ग्रेट सीक्रेट ट्रेजर इस वर्ल्ड में आया है। जिंगोंग होल स्ट्रॉन्ग लोगों को फाइंड कर रहा है ताकि ट्रेजर को साथ में हंट किया जा सके। एक इंसान बोल रहा होता है कि मैंने सुना कि जो ग्रेट ट्रेजर है वो मिंग डायनेस्टी और लियांग डायनेस्टी के बीचों बीच है, ग्रेट मास्टर ने पीछे छोड़ा वो। दूसरा इंसान बोल रहा होता है कि ये जर्नी कुछ ज़्यादा खतरनाक होने वाली है, पर ये जिंगोंग होल कहाँ से आया, ये क्यों हमें ट्रेजर देना चाहते हैं, मतलब अपना बांटना चाहते हैं हमारे साथ। एक इंसान बोल रहा होता है कि जिंगोंग होल की रेपुटेशन कुछ ज़्यादा अच्छी है, मैंने सुना है कि लियांग डायनेस्टी में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा गरीब लोगों के भी हेल्प की है, वो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस कर सकते हैं, मतलब जो गरीब लोग हैं, और उनकी ज़िंदगी पूरे तरीके से बदल जाती है। बाकी सभी इंसान तैयार हो जाते हैं साइन अप करने के लिए। एक इंसान बोल रहा होता है अगर मैं कुछ साल यंग होता तो मेरे पास भी चांस होता इमोर्टैलिटी के रास्ते में चलने का। दूसरा बोल रहा होता है कि मुझे यंग लोग मतलब जलन हो रही है उनसे, इनका फ्यूचर डेफिनेटली काफ़ी अच्छा होने वाला है। एक बोल रहा होता है कि इतनी ज़्यादा बुरी बात है, मैं इस ट्रेजर लैंड में जाना चाहता था पर कुछ नहीं कर सकते हम, पहले रिजेक्टेड लोग हैं। एक बोल रहा होता है कि ग्रेट है, मेरे को न्यूज़ मिली है कि जिंगोंग होल उन्होंने अनाउंसमेंट रिलीज की है, अगर तुम किसी टैलेंटेड इंसान को भी रिकमेंड कर सकते हो वो सिलेक्ट हो जाएंगे तो तुम्हें एक पिल मिलेगी एज अ गिफ्ट, और उस पिल की वजह से तुम भी इमोर्टैलिटी के रास्ते में चल सकते हो। तो फिर ऐसे ही जीनियसेस को फाइंड करने लग पड़ते हैं यहाँ वहाँ। एक बोल रहा होता है कि मुझे लगता है कि जो यंग लोग हैं जाओ फैमिली के वो जिंगोंग होल के स्टैंडर्ड्स तक पहुंच सकते हैं। हम जाओ फैमिली का सीन दिखाया तो जाओली वहाँ पे आता है और बोलता है कि एंसेस्टर कि ये जो ट्रेजर मैप जिंगोंग होल ने बाहर नोटिस में लगाया हुआ है ये सेम ही नहीं है जो हमारे हाथों में है। जाओ चैन बोल रहा होता है कि लोकेशन सिमिलर है, तो ये हो सकता है कि हमें बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, हुओ को किसी ने सच में बेवकूफ़ बनाया है, पर ये मैप असलियत का है, इसमें कुछ गलत नहीं है। जाओली बोलता सच्ची जिंगोंग होल ने इतने ज़्यादा जीनियसेस को रिक्रूट किया है, क्या वो सच्ची में ट्रेजर शेयर करना चाहते हैं उनके साथ। जाओ सोच रहा होता है कि वो तो कल्टीवेट करना चाहते हैं फ्रूट्स को नॉर्मली, मतलब वो जीनियसेस को खा जाएंगे। जाओ बोलते हैं मैटर नहीं करता है, हमें बस अपना ध्यान देना है, जिंगोंग होल काफी बड़ी चीज है, बाकी सेक्ट भी उनके साथ मिलेंगे जब टाइम आएगा, अगर वो ट्रेजर शेयर कर रहे हैं तो हमें चिंता करने की कोई जरूरत ही नहीं है। जाओली बोलते है ठीक है। फिर एक इंसान अंदर आता है और बोलता है कि पैट्रियार्च एंसेस्टर जिंगोंग होल के लोग आए हैं, वो चाहते हैं तुमसे बात करना। जाओली बोल रहा था क्या वो खुद ही आ गए यहाँ पे। जाओचन बोलता है कि जाओ और देखो कि उनके इंटेंशंस क्या हैं, अभी के लिए उनसे लड़ने की जरूरत नहीं है। जाओली बोल रहा होता है ठीक है। जाओचन सोच रहा होता है कि जाओमो एक पावरफुल इंटीग्रेशन कल्टीवेशन लेवल का इंसान है, मतलब रीइंकार्नेशन है उसकी। जिस इंसान और जिस औरत ने उसे मारा था वो पक्का उसके कल्टीवेशन लेवल से कम नहीं होंगे, मतलब इंटीग्रेशन लेवल से ऊपर के ही होंगे। जो अभी का जिंगोंग होल है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, तो अभी के लिए मुझे इंतज़ार करना पड़ेगा थोड़ा स्ट्रॉन्ग होने के लिए। फिर ऐसे वो चाय वगैरह पिला रहे होते हैं उन गेस्ट को। एक शीलिन होती है जो कि फर्स्ट लेवल पे होती है नेसेंट सोल के, और एक जांग चैन होता है जो कि नेशन सॉल के फ़र्स्ट लेवल पे होता है। जांग बोल रहा होता है कि अच्छी चाय है ये। जिंगोंग हॉल में भी सिर्फ़ जो एलिट डिसिपल्स है वही पी सकते हैं इसे। जाली बोल रहा होता है, जैसे तुम्हारा कल्टीवेशन लेवल है, क्या तुम एलिट डिसिपल्स नहीं हो जिंगोंग हॉल के? शी बोल रही होती है कि तुम मज़ाक कर रहे हो क्या? तो एपिसोड नंबर फिफ्टीन इतना ही था। अगर आपको नेक्स्ट देखना तो वेट करो, तब तक के लिए मिलते हैं आपसे कुछ दिनों में। बाय।